आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ITI में पढ़ाए जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण ट्रेड copa TRADE के बारे में। copa TRADE में एडमिशन कैसे ले सकते हैं, कहाँ कहाँ पढ़ाई होता है और इसका एंट्री क्वालिफिकेशन क्या क्या है, syllabus क्या है, copa TRADE कंप्लीट करके आप क्या क्या जॉब हासिल कर सकते हैं, तो ये सब कुछ इस वीडियो में आप जान सकते हैं। अगर आप copa में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप पा सकेंगे। अगर आप copa में एडमिशन ली है तो भी आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे copa TRADE के परिचय और दायरा। सबसे पहले जान लेते हैं copa का फुल फॉर्म। copa का पूरा नाम है computer operator and programming assistant. आप चलिए copa TRADE संबंधित जानकारी ले लेते हैं। देश के सभी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में एवं प्रत्येक राज्य सरकार के अधीन संचालित किए जाते हैं, जिन्हें केंद्र सरकार द्वारा श्रम विभाग के प्रशिक्षण एवं सेवा नियोजन निदेशालय के अंतर्गत मान्यता प्राप्त होती है। इन औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में copa व्यवसाय भी एक प्रमुख ट्रेड है। copa TRADE की अवधि एक वर्ष की होती है। पाठ्यक्रम के अनुसार संस्थान में छात्रों की एक सप्ताह में 40 घंटे कक्षाएं चलती है, जिसमें 30 घंटे प्रैक्टिकल कक्षाएं और 6 घंटे ट्रेड थ्योरी कक्षाएं चलती हैं। औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान से इस ट्रेड में प्रशिक्षण प्राप्त करने तथा उत्तीर्ण होने के पश्चात प्रशिक्षुओं को नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट यानी एनटीसी सर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है। प्रशिक्षण अवधि पूर्ण होने के पश्चात प्रशिक्षुओं को विभिन्न मान्यता प्राप्त कार्यशाला में अप्रेंटिसशिप का अवसर प्रदान किया जाता है। इस अवधि के दौरान उन्हें नियमानुसार प्रतिमाह छात्रवृत्ति भी प्रदान की जाती है। copa TRADE में एडमिशन के लिए आपको दसवीं पास होना ज़रूरी है। अधिक जानकारी के लिए संस्थान द्वारा विवरण पत्रिका उपलब्ध कराई जाती है, अथवा आप किसी भी विषय में अधिक जानकारी के लिए आप डीजीटी की वेबसाइट में जाकर पता कर सकते हैं। वहाँ पे ट्रेड वाइज आपके डिटेल्स, क्वालिफिकेशन क्या-क्या ज़रूरी है, सब आपको मिल जाएंगे। आप जान लेते हैं copa TRADE विषय सूची यानी syllabus के बारे में। copa TRADE में आप निम्नलिखित विषय पर प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। सुरक्षा और सेफ्टी रूल्स के बारे में प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। कंप्यूटर बेसिक फंडामेंटल पर आप प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं। हिंदी और अंग्रेजी टाइपिंग आप संपूर्ण सीख सकते हैं। एमएस ऑफिस पैकेज यानी advance Word, Excel, PowerPoint, Outlook, MS Access आप सीख सकते हैं, जो कंप्यूटर शिक्षा में सबसे महत्वपूर्ण होती है। और ऑफिशियल कोई भी कंप्यूटर में काम करे तो आपको एमएस ऑफिस पैकेज जानना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आप डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम यानी डीबीएमएस सीख सकते हैं। इमेज एडिटिंग यानी Microsoft picture manager, Photoshop, Paint या कोई भी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर से आप इमेज एडिटिंग कर सकते हैं, जिसकी सहायता से आप डॉक्यूमेंट को बेहतर बना सकते हैं।
इसके बाद कंप्यूटर नेटवर्किंग जो आज के युग में सबसे महत्वपूर्ण भाग है, आप ITI copa करके कंप्यूटर नेटवर्किंग के बारे में संपूर्ण जानकारी हासिल कर सकेंगे। इसके बाद इंटरनेट और एडवांस ईमेल राइटिंग प्रोसेस आप पूरा जान सकेंगे, क्या क्या प्रोसेस होता है, कैसे इंटरनेट का इस्तेमाल किया जाता है और ईमेल कैसे लिखेंगे, किस तरह से बिजनेस में आप ईमेल राइटिंग सीखेंगे। इसके बाद आता है वेबसाइट डिज़ाइन। आप एच टी एम एल और जावा स्क्रिप्ट का प्रयोग करके आप स्टैटिक और डायनेमिक वेबसाइट डिज़ाइन कर सकते हैं या डिज़ाइनर के तौर पे काम कर सकते हैं। ITI में सिर्फ copa TRADE में ही ये वेबसाइट डिज़ाइन पढ़ाया जाता है और सिखाया जाता है प्रैक्टिकली, तो आसानी से आप सीख सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, जावा स्क्रिप्ट सिखाया जाता है। प्रोग्रामिंग टेक्निक यहाँ पे आप जावा स्क्रिप्ट में सीख सकते हैं और जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का प्रयोग करके वेबसाइट डिज़ाइन भी सीख सकते हैं। इसके बाद आता है विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन यानी वी बी ए। इस एप्लीकेशन का प्रयोग करके आप प्रोग्रामिंग राइटिंग टेक्निक सीख सकते हैं और फॉर्म डिज़ाइन कर सकते हैं और कई सारे एप्लीकेशन को मॉडिफाई कर सकते हैं और कई सारे प्रोग्राम आप अपने हिसाब से एम एस ऑफिस पैकेज को चला सकते हैं और एम एस ऑफिस पैकेज को अपने अनुसार इस प्रोग्रामिंग के सहायता से आप चला सकते हैं। इसके बाद आता है बेसिक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यानी टैली ई आर पी नाइन। आप अकाउंटिंग भी copa करके सीख सकते हैं, यानी इस अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की सहायता से आप अकाउंट मैनेजमेंट आसानी से copa करके सीख सकते हैं। इसके अलावा आप इन्वेंट्री मैनेजमेंट और टैक्सेशन भी copa करके सीख सकते हैं टैली अकाउंटिंग में। इसके बाद आता है नेटवर्क सिक्योरिटी के बारे में आप नॉलेज हासिल कर पाएंगे और साइबर सिक्योरिटी मैनेज भी आप कर पाएंगे copa करके। इसके अलावा आप ई कॉमर्स सॉफ्टवेयर के बारे में भी जानकारी हासिल कर पाएंगे। आप देख लेते हैं copa TRADE में सब्जेक्ट और मार्क्स क्या क्या है। तो यहाँ पे मैं बता दूँ, copa TRADE में सिर्फ कंप्यूटर का पढ़ाई होता है, यानी कंप्यूटर का ट्रेड प्रैक्टिकल और ट्रेड थ्योरी और ट्रेड सेशनल जो है पूरा कंप्यूटर रिलेटेड ही है। उसके अलावा आप Employability Skill जो है पचास अंक, ये थोड़ा कम आउट ऑफ कंप्यूटर है, यानी कंप्यूटर syllabus के बाहर है। ये Employability Skill ITI में पढ़ाए जाने वाले सभी ट्रेडों के लिए कंपलसरी है। ये नॉन टेक्निकल ट्रेड है, तो नॉन टेक्निकल में भी आपको Employability Skill पढ़ाया जाएगा। कुल छह सौ अंक का आपको एग्ज़ाम देना है और बगल में आप देख सकते हैं पास मार्क्स ट्रेड प्रैक्टिकल में किसी भी ट्रेड में आपको सिक्सटी परसेंट लाना ज़रूरी है। उसके अलावा आप ट्रेड थ्योरी में फोर्टी परसेंट पास मार्क्स हैं, लेकिन बाद में डिजिट ने इसको चेंज किया था थर्टी थ्री परसेंट, लेकिन अभी ये फोर्टी परसेंट मान के ही चलना है ट्रेड थ्योरी में पास मार्क्स। उसके अलावा ट्रेड सेशनल में सिक्सटी परसेंट पास मार्क्स हैं और Employability में सेम उसी तरह थर्टी थ्री परसेंट कर दिया गया था, लेकिन एक्चुअल है फोर्टी परसेंट पास मार्क है। तो आपको ये सारे ट्रेड सब्जेक्ट और मार्क्स नोट कर लेना है अगर आप copa कर रहे हैं तो। अगर आप copa करना चाहते हैं तो आप इस टेबल के बारे में ज़रूर जानकारी हासिल कर लें।
आप बात करते हैं trade duration and training hours, trade अवधि और कितने घंटे क्लास चलती है इसके बारे में। copa TRADE एक वर्ष के होती हैं, जो एनुअल सिस्टम में है वो अंत में ही परीक्षा देते हैं। एस में भी पढ़ाया जाता है, लेकिन किसी किसी ITI कॉलेज में या बोर्ड में एस है तो डुअल सिस्टम यानी साल में दो बार एग्ज़ाम देते हैं, यानी सेमेस्टर सिस्टम भी पढ़ाया जाता है। तो जब आप एडमिशन लेंगे तो एनुअल सिस्टम और डुअल सिस्टम आप चेक कर लीजिएगा। अगर आप ncvt से copa TRADE में पढ़ाई कर रहे हैं तो आपका एग्ज़ाम साल के अंत में यानी एनुअल सिस्टम में होंगे। अगर आप एस में copa में एडमिशन लिए हैं तो आपका एग्ज़ाम साल में दो बार यानी सेमेस्टर वाइज आपका एग्ज़ाम होंगे, यानी साल में दो बार आपको एग्ज़ाम देने होंगे। अगर आप copa में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप एडमिशन लेते समय ज़रूर ncvt देख कर ही एडमिशन लें। आप बात करते हैं एंट्री क्वालिफिकेशन क्या है। आपको हाई स्कूल पास होना ज़रूरी है और यहाँ पे ITI में जो एडमिशन होता है वो मेरिट बेसिस होता है। किसी किसी स्टेट में परीक्षा के माध्यम से भी एडमिशन होता है। अब यहाँ पे कोर्स स्ट्रक्चर यानी साल भर में कितने घंटे के प्रैक्टिकल थ्योरी पढ़ाई होने हैं, यहाँ पे आप टेबल के माध्यम से देख सकते हैं। मैं शुरू में ही बता चुका हूँ, साप्ताहिक आपका 40 घंटे जो पढ़ाई होती है, कितने घंटे प्रैक्टिकल कितने घंटे थ्योरी पहले बता चुका हूँ। तो इस टेबल में आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं दो सेमेस्टर यहाँ पे एस के लिए ये टेबल है। अगर आप ncvt के हैं तो साल यानी एनुअल सिस्टम आपका है तो साल भर का ये आपका डिटेल्स ट्रेनिंग आवर्स हैं। आप बात करते हैं ITI copa कोर्स करने के लिए आपको कितने फीस पेड करने होंगे। तो बात करते हैं गवर्नमेंट ITI के लिए, तो यहाँ पे 780 गवर्नमेंट ITI के लिए आपको फ़ीस पेड करना है और 300 रिफंडेबल यानी कॉशन मनी के तौर पे लिया जाता है, जो सर्टिफिकेट प्राप्त करने के अंत में आपको वापसी किया जाता है। अगर आप प्राइवेट ITI से copa करना चाहते हैं तो आपके लिए copa प्राइवेट ITI फ़ीस है पंद्रह हज़ार लगभग सालाना, यानी एक साल का कोर्स है copa, और आपको copa प्राइवेट ITI से करने के लिए पंद्रह हज़ार लगभग पेड करने होंगे। आप बात कर लेते हैं copa TRADE कंप्लीट करने के बाद आपको क्या-क्या रोज़गार के अवसर मिलेंगे। copa TRADE कंप्लीट करने के बाद आप साइबर कैफ़े खोल सकते हैं, सेटअप और मैनेजमेंट भी कर सकते हैं। इसके अलावा साइबर कैफ़े में आप computer operater बन सकते हैं। इसके अलावा सरकारी बेसरकारी स्कूलों में आप computer operater के तौर पे काम कर सकते हैं। बेसरकारी संस्थानों में भी computer operator बन सकते हैं। इसके अलावा अलग अलग सरकारी संस्थानों में आप जॉब हासिल कर सकते हैं, जैसे रेलवे, डीआरडीओ, Army, bank, school, ITI college, post office, electric office, naval dock, ordnance factory, MSME आदि में आप गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं copa trade करके। इसके अलावा आप अपना बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा आप अपना बिजनेस के लिए कंप्यूटर दुकान भी खोल सकते हैं, जिससे आप रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से आपको लोन भी प्रोवाइड किया जाता है। आईटी ऑनलाइन सपोर्ट प्रदान करके भी रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटर रिपेयरिंग, कंप्यूटर मैनेजमेंट और करके भी आप रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। स्कूलों में कंप्यूटर टीचर भी बन सकते हैं, आप बच्चों को पढ़ा भी सकते हैं। ऑनलाइन डेटा एंट्री करके भी आप रोज़गार प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अपना कंप्यूटर सेंटर ओपन करके ट्रेनिंग भी दे सकते हैं। इसके अलावा copa कंप्लीट करने के बाद आप एक वर्ष का C I T S certificate course करके ITI में अनुदेशक भी बन सकते हैं। ITI copa trade के बारे में और अधिक सूचना प्राप्त करने के लिए आप निम्नलिखित वेबसाइट पे जाके चेक भी कर सकते हैं या किसी ITI संस्थान में जाके आप पता कर सकते हैं। तो आज मैंने आप लोगों को copa trade के विषय सूची, copa trade के syllabus, copa trade में एंट्री क्वालिफिकेशन, copa trade में जॉब के अवसर आदि पर प्रशिक्षण प्रदान किया। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों के फ्यूचर के लिए मददगार होगा। अगर आप इस विषय में अधिक जानकारी चाहते हैं या पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना क्वेरीज टाइप कर सकते हैं। अगर इस चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।